हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके साथ टॉप मोस्ट 25 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि वर्ड प्रोसेसिंग से हैं, ठीक है। ये आपके अपकमिंग एग्जाम्स में काम आएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल की हर एक नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा है, how many different positions can you set for a drop cap. तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं ड्रॉप कैप की। ड्रॉप कैप आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो उसमें जो है फर्स्ट लेटर जो है पैराग्राफ का वो कैपिटल लिखा होता है, ठीक है, लार्ज साइज दिया होता है उसको, तो वो ड्रॉप कैप होता है, ठीक है। तो सेम हमारे एम एस वर्ड में भी हम अपनी डॉक्यूमेंट फाइल को जिसमें हम ड्रॉप कैप यूज़ कर सकते हैं पैराग्राफ में या किसी भी सेक्शन में, ठीक है। तो इसमें हम टू पोजीशंस को सेट कर सकते हैं, ठीक है, टू पोजीशन ऑप्शन बी सही होगा। और मैं आपको शो करता हूँ, इंसर्ट में गए हम, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ड्रॉप कैप ऑप्शन है। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, एक है ड्रॉप्ड और दूसरा है मार्जिन का, ठीक है। ये ड्रॉप्ड क्या करेगा, ये आपका जो आपने पैरा लिखा है, ठीक है, उसके साथ ही ये तीन लाइन बाय डिफॉल्ट ले लेगा, ठीक है। और अगर इन मार्जिन करें तो ये मार्जिन में सेट हो जाता है, ठीक है। तो ये दो हमारे पास ऑप्शन है जो हम रख सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many ways you can save a document. तो हम एक डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, ऑप्शन थ्री सही होगा इसका, ठीक है। तीन तरह से हम डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, ठीक है। एक तो हमारा सिंपल हो गया कंट्रोल एस, कंट्रोल एस से भी हम डायरेक्ट सेव कर सकते हैं। फिर दूसरा ऑप्शन होता है हमारे पास, हम लेफ्ट टॉप कॉर्नर में या फाइल में जाके हम सेव एज करके जो है किसी लोकेशन पे अपना डॉक्यूमेंट जो है सेव कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास थर्ड जो ऑप्शन है वो है हमारे पास एफ ट्वेल्व। हम सीधा सिंपली एफ ट्वेल्व करेंगे तो हमारे पास सेव करने का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो ये तीन तरह से हम डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to move the cursor page to page of document. तो इसके लिए हमारे पास ऑप्शन सी सही हो जाएगा, option both A and B, control plus page up और control plus page down arrows की से हम जो है स्क्रॉल कर सकते हैं अपने पेज कर्सर को, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, Single spacing in M S Word document causes dash point point line spacing. तो ये होता है हमारे पास 12 पॉइंट लाइन स्पेसिंग, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है default number of lines to drop for drop cap. तो ड्रॉप कैप के लिए हमारे पास डिफॉल्ट जो लाइन होती है वो तीन होती है, ठीक है, तीन लाइन में वो आता है, ठीक है, ड्रॉप कैप कैप। और नेक्स्ट क्वेश्चन है maximum number of lines you can set for a drop cap. तो हम मैक्सिमम सेट कर सकते हैं दस, ज़्यादा से ज़्यादा दस लाइन हम सेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many columns you can insert in a Word document in maximum. तो हम मैक्सिमम वर्ड डॉक्यूमेंट में 45 कॉलम्स सेट कर सकते हैं, ठीक है, 45 कॉलम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है in M S table maximum number of columns you can insert. तो जो हमारा टेबल होता है एम एस वर्ड में, तो हम उसमें 63 कॉलम मैक्सिमम रख इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है maximum scale percentage available in scale drop down box. तो इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 200 परसेंटेज, ठीक है, 200 परसेंटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है maximum font size you can apply for any character. तो मैक्सिमम फॉन्ट साइज हमारे पास ये है आपका 1638, ठीक है, 1638, ये हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dash file type indicates the file is a Word document. तो हमारे पास ऑप्शन डी सही हो जाएगा, डॉट डॉट डॉक फाइल, ये हमें जो है वर्ड डॉक्यूमेंटेशन फाइल को इंडिकेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the smallest and largest font size available in font size tool on formatting tool bar. तो ये हमारा स्मॉलेस्ट एंड लार्जेस्ट जो है वो एट एंड सेवेंटी टू है। एट आपका स्मॉलेस्ट होता है और सेवेंटी टू है जो है लार्जेस्ट होता है। इसमें हम मैनुअली सबसे स्मॉलेस्ट वन भी रख सकते हैं और सबसे लार्जेस्ट जो है वो सिक्सटीन थर्टी एट भी रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the default font size of a new Word document based on normal template in Word 2003। तो इसमें जो है ट्वेल्व पॉइंट होता है, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the maximum number of rows and columns in M S Word document is. तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, one and one, one row and one column, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है pressing F eight key for three times select. जब हम एफ एट की को तीन बार प्रेस करेंगे तो एक सेंटेंस जो है सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है control plus Z is used for. Control plus Z जो है वो यूज होता है आपका अनडू द लास्ट एक्शन, ठीक है। मान लो कि मैंने यहाँ पे कुछ लिखा ए बी सी डी ये लिखा, ठीक है, और इसको सिलेक्ट किया। जब हम इसको कंट्रोल जेड करते हैं तो ये वापस चला जाता है, ठीक है, मतलब अनडू हो जाता, जो हमने काम किया वो वापस आ जाता। लेकिन अगर हमने इसी काम को रिपीट करना है तो हम कंट्रोल वाई करेंगे, रीडू, ये फिर से आ जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल जेड यूज होता है अनडू के लिए और रीडू के लिए कंट्रोल प्लस वाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does control plus equal key effect. जब हम कंट्रोल प्लस इक्वल की दबाएँगे तो हमारे पास सबस्क्रिप्ट होता है, ठीक है, सबस्क्रिप्ट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। मान लो कि हमने एच टू ओ लिखना है और हमने टू को जो है वो सब्सक्रिप्शन देना है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जब हम कंट्रोल इक्वल करेंगे तो टी टू जो है हमारा वो नीचे आ गया, आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे टू आ गया, तो ये आपका सबस्क्रिप्ट होता है, ठीक है। ये हम सॉरी ये जो है हम ये सेट कर सकते हैं, ठीक है, कंट्रोल प्लस इक्वल की से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how you can make the selected character upper scripted. जो हम टेक्स्ट सेलेक्ट करेंगे वो अपर स्क्रिप्टेड में कैसे आएगा, ठीक है। तो हमारे पास control plus shift plus equal key जो होती है उससे हम जो है टेक्स्ट को जो है अपर स्क्रिप्ट में ला सकते हैं, ठीक है। ये देखो अब हमारा एच टू टू जो है ऊपर आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही हो जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस इक्वल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when typing in a word field manually what must you press to insert the quotes braces, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एफ नाइन, ठीक है। सपोज यहाँ मैं एग्जांपल लेता हूँ, हमने कंट्रोल प्लस एफ नाइन की प्रेस की तो ये हमारे पास आ गया और मैंने इक्वल साइन लगाया और थ्री प्लस थ्री कर दिया, तो जब मैं एफ नाइन दबाऊंगा तो मेरे पास इसका रिजल्ट आ जाएगा सिक्स, ठीक है। तो ये इसके लिए यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the shortcut key to open the open dialog box. तो ओपन डायलॉग बॉक्स जब हमें ओपन करना है तो हम control plus F twelve key press करते हैं, ठीक है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
इक्कीसवां क्वेश्चन है what is the shortcut key to split a table. तो हम जब टेबल बनाते हैं तो टेबल को स्प्लिट करने के लिए हमारे पास control plus shift plus enter key use होती है, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which key is use to increase left indent, ठीक है, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा लेफ्ट इंडेंट के लिए, ठीक है, ऑप्शन बी। चलो यूज करते हैं कंट्रोल, कंट्रोल प्लस एम, ठीक है, हमने कंट्रोल प्लस एम यूज किया तो ये देखो आपके पास ये लेफ्ट इंडेंट दे दिया इसने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following command is not available in tools menu, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका, ऑटो टेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है Word has a list of predefined typing, spelling, capitalization and grammar errors that dash can detect and correct. तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑटो करेक्ट, ठीक है। जब भी हमारे पास कोई मिस वर्ड आता है, स्पेलिंग टाइप टाइपिंग में मिस्टेक होती है, स्पेलिंग में मिस्टेक होती है, कैपिटल या स्मॉल वर्ड आ जाते हैं, कोई ग्रामेटिकली एरर आता है, तो उसके लिए हम ऑटो करेक्ट जो है यूज़ करते हैं, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज का, control plus B is used for. तो कंट्रोल और बी जब हम यूज़ करते हैं तो वो टेक्स्ट को हमारे बोल्ड कर देता है, ठीक है, जो हमने सेलेक्ट करा हुआ है, ठीक है। सपोज यहाँ पे मैं कुछ लिखता हूँ, बी सी टी, तो ये मैंने सेलेक्ट कर दिया। जैसे ही मैं कंट्रोल बी करूँगा तो ये ऑलरेडी बोल्ड था तो ये हट गया, ये अब बोल्ड हो गया, देख सकते हैं आप यहाँ से बोल्ड हो गया, ठीक है। तो ये थे हमारे टॉप, टॉप 25 क्वेश्चन जो हमने आपके साथ डिस्कस कर लिए। तो अगर आपको इन सब क्वेश्चंस में अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स से हम कमेंट कर सकते हैं, और आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।